Question number four, हमें इंटीग्रेट करना है x under root x plus two. इसे करने के ना कई सारे तरीके हैं, लेकिन मैं वही बताऊंगा जो मेरे हिसाब से आसान है, ठीक है। तो एक्स प्लस टू को आप टी मान लो, लेट कर लो, let x plus two is equal to t. तो यहाँ से मुझे डी एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, d x equal to d t मिलेगा, है ना। हमने कुछ लेट किया है तो ये बात सबको पता है, जब लेट करते हैं तो बेस्ट वे होता है कि आप जो ये एक्स इक्वल टू ज़ीरो से एक्स इक्वल टू टू जो लिमिट दे रखी है लोअर और अपर लिमिट, उसको भी चेंज कर लो। तो बात करते हैं at x equal to zero पे टी की वैल्यू क्या आएगी, टी इज इक्वल टू क्या आएगा, ज़ीरो पुट करो यहाँ पे, तो टू प्लस ज़ीरो टू ही होता है, तो टी इज इक्वल टू टू मिलेगा। और at x is equal to two पे टी की वैल्यू क्या मिलेगी, यहाँ पुट करो एक्स इक्वल टू टू, तो टू प्लस टू फोर, तो टी की वैल्यू फोर आ जाएगा। तो जो हमारा नया इंटीग्रेशन है वो हमारा टी इज इक्वल टू टू से टी इज इक्वल टू फोर आ रहा है। एक्स है, एक्स को हमें हटाना है, कैसे हटाएं, एक्स हमारा क्या है, एक्स प्लस टू टी है, तो एक्स क्या आएगा, टू इस साइड ले आओ तो टी माइनस टू, तो यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं टी माइनस टू। इसे हमने टी लेट किया है एक्स प्लस टू को, तो अंडर रूट के अंदर हमें टी मिल जाएगा। डी एक्स की वैल्यू डी टी है तो डी टी लिख दो, ठीक है। अब तक हमने कुछ नया नहीं किया है। अब इसे मल्टीप्लाई कर लो, टू से फोर लिमिट है, यहाँ पे क्या है टी माइनस टू इंटू में under root t, under root t को आप लिख सकते हो टी की पावर वन बाय टू, एक ही बात है, मतलब टी की पावर वन बाय टू को आपको मल्टीप्लाई करना है इससे, तो टी इंटू में टी की पावर वन बाय टू क्या आएगा हमारे पास, टी की पावर थ्री बाय टू आ जाएगा। फिर माइनस का है टू इंटू में टी की power one by two d t. किसी को डाउट तो नहीं है, कुछ नहीं किया है मैंने यहाँ पे, टी की पावर यहाँ पे वन है और इंटू में टी की पावर वन बाय टू, जब मल्टीप्लाई करते हैं तो पावर ऐड करनी पड़ती है, तो one by two plus one three by two होता है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत। अब इंटीग्रेट कर लो तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, टी की पावर थ्री बाई टू है प्लस वन डिवाइड में जो भी पावर है three by two plus one five by two आता है तो फाइव बाई टू, ठीक है। फिर माइनस है तो माइनस टू, टी की पावर वन बाई टू है तो one by two plus one, power में प्लस वन करना पड़ता है, डिवाइड में पावर जो है one by two plus one लिख दो। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है हमारे पास, लोअर लिमिट टू है, अपर लिमिट फोर है, ठीक है। थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो तो क्या वैल्यू आ रही है हमारे पास, टी की पावर फाइव बाई टू है यहाँ पे, three by two plus one five by two होता है, डिवाइड में क्या है फाइव है, और जो टू डिवाइड में है फाइव के वो ऊपर ले जाओ, ठीक है। ऐसे ही करते हैं हम, माइनस तो माइनस, यहाँ पे क्या है टू है और नीचे क्या है one by two plus one three by two होता है, तो थ्री बाई टू का थ्री यहाँ रहेगा, जो बाई टू है टू पर जाएगा फोर जाएगा ऊपर, फोर टी की power three by two upon में यहाँ पे क्या है थ्री आएगा, ठीक है। इसमें कोई डाउट आपको, यहाँ पे क्या है थ्री बाई टू आएगा नीचे, थ्री बाई टू का थ्री रह गया, टू ऊपर चला गया, टू एक ऊपर पहले से भी था तो टू इंटू टू फोर हो गया, और टी की power one by two plus one three by two, ठीक है।
अब एक आप पहले अपर लिमिट पुट कर लो जो कि हमारा फोर है। आप फोर को क्या ले सकते हो, टू का होल स्क्वायर। क्यों लिखूंगा मैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे फाइव के अपॉन में टू है, फाइव अपॉन टू, टू का होल स्क्वायर लिखने पे टू से टू कट जाएगा। देखो पहले मैं पुट कर रहा हूँ फोर टी की जगह पे और फोर को मैं लिख रहा हूँ टू का होल स्क्वायर, एक ही बात है, है ना, टू का होल स्क्वायर फोर ही होता है। पावर क्या है फाइव बाई टू, डिवाइड में क्या है फाइव माइनस फोर, टी की वैल्यू मुझे पुट करनी है फोर जो कि हमारा टू का होल स्क्वायर होता है, थ्री बाई टू अपॉन में थ्री, ठीक है। फिर माइनस क्या करना पड़ता है, इसमें वापस से जहाँ पे भी टी है वहाँ पे टू पुट कर दो, तो टू, टू की पावर टी है ना, टू की पावर फाइव बाई टू अपॉन में फाइव माइनस फोर इंटू में टू की पावर यहाँ पे क्या है थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू अपॉन में थ्री, ठीक। तो मेरे पास ये टू से टू कैंसिल हो गया, यहाँ पे भी टू है और यहाँ पे भी टू कैंसिल हो गया, तो क्या बचा मेरे पास, टू की पावर फाइव, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू आएगा, thirty two into two sixty four, sixty four upon में फाइव आ गया यहाँ पे, माइनस है तो माइनस, टू की पावर थ्री, टू टू जा फोर, फोर टू जा eight, eight into four thirty two होता है, है ना, eight four thirty two, thirty two upon में थ्री, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत। फिर माइनस माइनस लिखा, फाइव की पावर सॉरी टू की पावर फाइव बाई टू, टू की पावर फाइव बाई टू, अगर देखो इसे छोटी सी बात है ये, किसी को डाउट ना हो इसलिए बता रहा हूँ। टू की पावर फाइव बाई टू का मतलब क्या है, टू की पावर फाइव का मतलब क्या है, टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू इंटू में टू, और किसी उसके बाद क्या है डिवाइड में टू है, फाइव बाई टू, इसका मतलब क्या है अंडर रूट के अंदर है ये, यस और नो। या अभी भी किसी को डाउट हो तो एक बार और देखिए, टू की पावर फाइव बाई टू को मैं लिखने वाला हूँ टू की पावर फाइव की पावर वन बाई टू, यस और नो, एक ही बात है। ये टू की पावर फाइव है मतलब two into two into two into two into two की पावर वन बाई टू, इसलिए अंडर रूट के अंदर है, ठीक है। जब भी अंदर में दो बार मल्टीप्लाई हो रहा था कोई नंबर तो एक बार वो बाहर आ जाता है, यहाँ से टू आ जाएगा बाहर, ये भी टू भी बाहर आ जाएगा, और अंदर क्या बचेगा, बस एक टू बच जाएगा, under root two, two two जब फोर होता है तो फोर अंडर रूट टू आ गया, ठीक है। अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया मैंने, छोटी सी बात थी तो। तो यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास फोर अंडर रूट टू इसकी जगह पे, और इसकी बात करें तो, तो यहाँ पे क्या है टू की पावर थ्री बाई टू है, मतलब two into two into two की पावर अंडर रूट के अंदर, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा टू अंडर रूट टू, इसकी वैल्यू क्या है टू अंडर रूट टू है इंटू फोर, और यहाँ पे क्या है इसकी value four under root two two into में टू, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास एट अंडर रूट टू आ जाएगा, फिर अपॉन में फाइव भी है और माइनस इसकी वैल्यू क्या निकाली है हमने टू अंडर रूट टू और इंटू फोर है, मतलब एट अंडर रूट टू आ जाएगा, और डिवाइड में क्या है थ्री है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत, एलसीएम ले लो, हमारा काम हो जाएगा कंप्लीट। एलसीएम लोगे तो यहाँ पे फिफ्टीन एलसीएम आएगा, सिक्सटी फोर इंटू में थ्री करना पड़ेगा, सिक्सटी इंटू थ्री होता है हमारा one eighty, one into eighty plus fourteen, one ninety four, yes और नो।
नहीं वन नाइन्टी टू, फोर से ट्वेल्व होता है, one ninety two minus thirty two into five क्या होगा हमारे पास, वन सिक्सटी होगा, माइनस एलसीएम लोगे आप एट थ्री जा twenty four, twenty four under root two, eight five जा फोर्टी, मतलब माइनस का forty under root two divide में फिफ्टीन आ जाएगा। तो यहाँ से क्या वैल्यू आई मेरे पास, one ninety two minus one sixty मतलब thirty two, thirty two upon fifteen minus अंदर क्या आएगा हमारे पास, ट्वेंटी फोर माइनस फोर्टी मतलब माइनस का सिक्सटीन आएगा, माइनस का sixteen under root two upon में फिफ्टीन, ठीक है। तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव जाता है, तो थर्टी टू अपॉन में fifteen plus sixteen under root two upon में फिफ्टीन, ये हमारा आंसर, आंसर आ गया। ओके।